नमस्कार दोस्तों इस विडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैल्टफ XT टैबलेट का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है कैल्टफ XT टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और कैल्टफ XT टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यहँ भी डिसकस करेंगे कि Caltove xT tablet को लेते समय क्या-क्या साफधानिया रखनी चाहिए और किन व्यक्तियों के लिए Caltove xT tablet को लेना जरूरी होता है और किन व्यक्तियों में काल्सियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है हमारे शरीर में दातों और हड्यों को मजबूत बनाए रखने के लिए कैल्शियम बेहत ही जरूरी होता है हमारे शरीर का 99% कैल्शियम हमारे शरीर की हड्यों और दातों में स्टोर होता है और बचा हुआ 1% हमारे बलड में होता है जब हमारे बलड में कैल्शियम की कमी हो जाती है, तब हमारा शरीर हड्डियों और दातों से कैल्शियम लेने लग जाता है, जिसकी वज़ा से धीरे धीरे हड्डियां और दान्त कमजोर होने लग जाते हैं. हड्डिया कमजोर होने की वज़ा से हड्डियों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी फ्रैक्चर हो सकता है, कैल्शियम की कमी की वज़ा से दातों की जड़े कमजोर हो जाती है, और दान्त भंगुर होकर तूटने लगते हैं, और छोटे बच्चों में कैल्शियम की कमी होने पर उनके दातों को निकलने में देरी हो सकती है या लंबा समय लग सकता है बच्चों में कैल्शियम की कमी लंबे समय तक रहने पर उनकी हाइट भी कम रह सकती है कैल्शियम की कमी की वज़ा से बच्चों में रिकित्स हो सकता है और 19 साल से अधिक उम्र के व्यक्तिय में ऑस्टियो मलेशिया और ओस्टियो पोरोसिस होने का रिस्क अधिक हो जाता है ओस्टियो पोरोसिस एक हड्यों का रोग है जिसमें हड्या बहुत ही कमजोर व अंदर से खोखली हो जाती है जिसकी वज़ा से हड्यों में हलकी सी चोट या गिरने की वज़ा से भी विटामिन D की कमी होने पर भी कैल्शियम की कमी हो सकती है क्योंकि विटामिन D शरीर में कैल्शियम के अवशोशन में मदद करता है और शरीर में विटामिन D की कमी होने पर शरीर भोजन से कैल्शियम का अवशोशन अच्छी तरह से नहीं कर पाता है जिसकी वजह से शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है अगर आप कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए अकेले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स ले रहे हैं तो ऐसी स्थिती में आपके द्वारा लिए जाने वाले कैल्शियम के सप्लिमेंट्स बेकार हैं क्योंकि विटामिन D के बिना आपके शरीर में कै काल्शियम के सप्लिमेंट्स पेशाप के जरिये शरीर से बाहर निकल जाएंगे इसलिए काल्शियम और विटामिन डी को एक साथ लेना जरूरी होता है कैल्टफ एक्सटी टैबलेट में काल्शियम के साथ साथ विटामिन डी भी होता है इसलिए आपको विटामिन डी के सप् किन कंडिशन्स में किया जाता है कैल्टफ एकस्टी टैबलेट का उप्योग शरीर में कैल्शियम की कमी होने पर हड्यों में फ्रैक्चर होने पर रूमेटोइड अर्थराइटिस और ऑस्टियो आर्थराइटिस होने पर शरीर के जोडों हड्यों वह मांस्पेशियों में दर होने पर डाइबिटिक नियूरोपैथी होने पर गर्भवती महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए ऑस्टियो पोरोसिस होने पर ऑस्टियो मलेशिया या रिकिट्स होने पर शरीर में नुट्रिशन की कमी होने पर शरीर में दातों जोडों और हड्डियों को स्व किन व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है। और किन व्यक्तियों को कैल्टफ XT टैबलेट को लेने की जरूरत पढ़ सकती है। जो व्यक्ति शुद्ध शाकाहारी डाइट लेते हैं। और दूद्ध दही जैसे डेरी प्रोड़क्स का सेवन बहुत कम मात्रा में करते हैं। ऐसे व्यक्तियों में कैल्शियम की कमी होने का जोखिम अधिक होता है। इसलिए ऐसे व्यक्तियों को कैल्टफ XT टैबलेट को लेने की जरूरत पढ़ सकती है। महिलाओं में मेनोपोस के बाद इस्ट्रोजन हॉर्मोन का प्रोडक्शन कम हो जाता है। जिसकी वज़ह से महिलाओं में मेनोपोस के बाद कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है। और ऑस्टियोपोरोसिस होने का रिस्क भी अधिक हो जाता है। इसलिए कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए और औस्टियो पुरोसिस से बचने के लिए डॉक्टर मेनोपॉस के बाद महिलाओं को भी कैल्टफ XT टैबलेट को लेने की सला दे सकते हैं। अगर आप ज्यादा मात्रा में प्रोटीन या नमक का सेवन करते हैं, तो आपके शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। इसलिए औस्टियो पुरोसिस होने के रिस्क को कम करने के लिए भी डॉक्टर कैल्टफ एक्सटी टैबलेट को लेने की सला दे सकता है। इसके अलावा किड्मी फेलियर होने पर भी शरीर में कैल्शियम की कमी बहुत जल्दी होती है। जिन व्यक्तियों को Lactogen Tolerance की समस्या है, उन व्यक्तियों में भी कैल्शियम की कमी हो सकती है। Lactogen Tolerance की समस्या होने पर व्यक्ति दूद को अच्छी तरह से पचा नहीं पाता है, जिसकी वज़ा से भी शरीर में कैल्शियम की कमी हो सकती है। अगर किसी व्यक्ति को दूद को पीने के बाद पेट में दर्द, पेट में गैस, पेट में भारीपन, दस्त या स्टूल के अंदर फैट आती हैं, तो ये लक्षन लैक्टोज इंटॉलरेंस के हो सकते हैं। अब हम डिसकस करेंगे की कैल्टफ एक्सटी टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंड़ होता है। के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको कैल्टफ एक्सटी टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। कैल्टफ एक्सटी टैबलेट को कितने समय तक लेना चाहिए। या उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर सभी व्यक्तियों में अलग-अलग हो सकता है। इसलिए कैल्टफ XT टैबलेट को डॉक्टर की सलाह के बिना ज्यादा लंबे समय तक नहीं लेना चाहिए। दूद में कैल्शियम भरपूर मात्रा में पाया जाता है। और दूद से बने उत्पात जैसे पनीर और दही में भी कैल्शियम अधिक मात्रा में पाया जाता है। इसलिए अगर आप अपने शरीर की कैल्शियम की कमी को प्राकृतिक खाद्याय पदार्थों से पूरा करना चाहते हैं, तो आपको इनका सेवन परियाप मात्रा में करना चाहिए। एक लीटर दूद में लगभग 1300 mg कैल्शियम होता है। अगर कोई व्यक्ति या बच्चा प्रती दिन एक लीटर दूद को दो भागों में बाठ कर सुबह शाम पी लेता है, तो उसमें कैल्शियम की कमी नहीं होती है। इसके अलावा मूंग दाल, बादाम, नारियल, सोया बीन, आम, संतरा और आवला भी कैल्शियम से भरपूर होते हैं। इसलिए इनका सेवन आपको भरपूर मात्रा में करना चाहिए। साइड इफेक्ट्स की बात करें तो वैसे तो कैल्टफ एक्स्टी टैबलेट एक बहुत ही सुरक्षित दवा है। और ज्यादातर व्यक्तियों में कैल्टफ एक्स्टी टैबलेट की वज़ह से कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। लेकिन अगर आप कैल्टफ एक्स्टी टैबलेट को रेक्मेंड़ डोज से ज्यादा डोज में लेते हैं, तो इसकी वज़ा से ब्लड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा हो सकता है, जिसको हाइपरकैलसिमिया भी कहते हैं. शरीर में कैल्शियम का स्तर ज्यादा होना भी नुकसान दायक होता है. कुछ रिसर्च में यहाँ पाया गया है कि ब्लड में कैल्शियम का लेवल ज्यादा होने से दिल से संबंधित रोग होने का रिस्क अधिक हो जाता है. किटनी में पत्री होने का रिस्क भी अधिक हो जात इसलिए डॉक्टर की सलाह के बिना कैल्टफ XT टैबलेट को ज्यादा डोज में या ज्यादा लंबे समय तक लेने से बचना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे कि कैल्टफ XT टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। थाइरोइड की टैबलेट और कैल्टफ XT टैबलेट को एक साथ नहीं लेना चाहिए। किड्मी में पत्री होने पर कैल्टफ XT टैबलेट को डॉक्तर की सला के बिना नहीं लेना चाहिए। आपको कैल्टफ XT टैबलेट को लेते समय आईरन के सप्लिमेंट लेने से बचना चाहिए। क्योंकि केलशियम के साथ आरन के सप्लिमेंट लेने से केलशियम शरीर में आरन के अवसोषन को रोख सकता है। विडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको विडियो पसंद आया तो प्लीज विडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका कैल्टफ XT टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.